देश प्रदेश में लगातार बारिश का कहर अब अपना रोधर रूप दिखाने लगा है जिसने आमजन प्रशासन की चिंता को और बढ़ा दिया है आपको बता दे कि बारिश का कहर और अमकार शुर्बान के गेट खोलने के बाद नर्मदा के जल इस्तर में खासी बढ़ोतरी हुई है जिसने तटिये छेतर में रहने वाले रवासियों की चिंता को बढ़ा दिया वहीं सुरक्सा की दरश्टी से प्रशासन ने रेड अलर्ट जारी कर दिया है लिहाजा बढ़वा मोटक का पूल को दो फीट उपर निकल कर नर्मदा अपना रोदरूप दिखा रही है वहीं पैटर नगरी महिश्वर घाट पर इस्तित मंदीर भी जलमगन होते दिख रहे हैं इस दोरान इस्तिती नियंतर्ण के लिए प्रशासन ने रेड अलर्ट जारी किया है निवासी निशली बस्तियों को खाली करने का आदिर जारी किये गए वहीं आमजन से अपिल की जा रही है कि तेज बहाओ से दूर रहें बहराल नर्मदा के रोदरुप को देख कर तटिये छेतर भेय का माहौल बना हुआ है खरगों सजेतिवारी की रिपोर्ट हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल SW24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भुलें